Hello disciples, welcome to my YouTube channel Disciple Nurture Point. आज की क्लास से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं decimals के क्वेश्चंस के बारे में। तो अगली कई वीडियोस में हम decimals के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे और डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, तो जिससे कि आपको डेसिमल में जितने तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सब के बारे में पता हो जाए और उन सबको सॉल्व करना आ जाए, जिससे कि आपको अपने एग्जाम्स में, टेस्ट वगैरह में प्रॉब्लम ना हो। तो मैं इंश्योर करूंगा कि जितने भी टाइप्स के क्वेश्चन हैं वो सब के सब आपको करवा दूं, जिससे कि आपको काफ़ी हेल्प मिल सके। तो आज की क्लास में हम बात करेंगे जो पैसे होते हैं उनको rupees में कन्वर्ट करना, और उनको जब rupees में कन्वर्ट करेंगे तो वो आंसर उसका डेसिमल में आता है। हमेशा एक बात याद रखें, जब भी हम किसी छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट में जाते हैं तो हमेशा आंसर या तो फ्रैक्शन में आता है या तो डेसिमल में आता है। ठीक, हमें पता है यहाँ पर पैसे छोटी यूनिट होती है और रुपी बड़ी यूनिट होती है, तो हम छोटी यूनिट से जब बड़ी यूनिट में जाते हैं तो आंसर डेसिमल में ही आता है या फ्रैक्शन में आता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और हमारे पास यहाँ हमने पांच क्वेश्चंस लिए हैं, इनकी हेल्प से हम समझेंगे कि पैसे को rupees में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो चलिए हम अपने पहले वाले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। हमारे पास है फाइव पैसे, हम इसको कन्वर्ट करेंगे rupees में। तो सबसे पहले तो आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए, और वो क्या है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि वन rupees में कितने पैसे होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो वन rupees में, वन रुपी में हंड्रेड पैसे होते हैं। वन रुपी में हंड्रेड पैसे होते हैं, ये आपको पता होगा। ये rupees का सिंबल है, जैसे कि डॉलर का होता है उसी तरह से। अब एक रुपये में सौ पैसे होते हैं। तो अब देखिए, पहले तो हम इसका फॉर्मूला बना लेते हैं। जब फॉर्मूला बन जाएगा तो इसको सॉल्व करना बहुत आसान हो जाता है। अब हम यहाँ पर पैसे को rupees में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि एक रुपये में सौ पैसे होते हैं। अब हमें निकालना है फाइव पैसे में कितने रुपए होते हैं, मतलब हमें छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट में जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक पैसे में निकाल लेते हैं कि कितने रुपए होते हैं। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं एक पैसे में कितने रुपए होते हैं। क्या कर सकते हैं हम, देखिए वन is equal to क्या है, हंड्रेड है। अभी हम यूनिट नहीं लिख रहे हैं, ठीक है, ये आर rupees हैं, ये पैसे हैं। अब हम क्या कर सकते हैं, अगर हम इस हंड्रेड को इसके डिनोमिनेटर में ले आएँ, इसके डिनोमिनेटर में ले आएँ, तो हम जानते हैं कि अगर यहाँ पर हमारे पास वन है मल्टीप्लाई में, ठीक, ये तो हमें पता होता है किसी के भी मल्टीप्लाई में वन होता है और वो लिखा नहीं जाता है, अगर ज़रूरत पड़ती है तो उसको हम लिख लेते हैं। अब देखिए, अगर हम इस हंड्रेड को इसके डिनोमिनेटर में ले आएँ तो देखिए क्या होगा, वन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, is equal to ये क्या हो जाएगा, वन। अब यहाँ पर ये rupees था और ये क्या था, पैसे था, पैसे को हम पी से डिनोट कर रहे हैं, ठीक। तो अब हमारे पास निकल आया कि वन पैसा, वन पैसा is equal to one upon hundred rupees, ये हो गया हमारे पास, ठीक। जब भी हमें किसी चीज़ का कन्वर्जन करना हो ना, तो उसका एक चीज़ का निकाल लो, एक चीज़ का निकाल लो। सबसे आसान तरीका यही होता है कि आप एक चीज़ का निकाल लो, उसके बाद जितने का भी कन्वर्जन करना है उसमें क्या करो, उससे दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दो। क्या मतलब हुआ इसका, देखिए मैं आपको समझाता हूँ। हमें फाइव पैसे को कन्वर्ट करना है। अब हमें पता है एक पैसा जो है वो वन अपॉन हंड्रेड rupees होता है, ठीक। ये फ्रैक्शन में है, इसको हम डेसिमल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो पहले हम फ्रैक्शन में ही रहने देते हैं, फिर इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे। तो अब देखिए हमें फाइव पैसे का निकालना है और हमें एक पैसे का पता है, तो हम क्या करते हैं दोनों साइड फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं बस। तो फाइव को जब वन से करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, ये फाइव पैसा हो जाएगा is equal to five multiply होगा। अब जब मल्टीप्लाई होता है तो हमें पता है न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होता है, तो ये फाइव अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। और इधर क्या है rupees. अब ये फ्रैक्शन में आ गया और हमें पता है फ्रैक्शन को डेसिमल में कन्वर्ट करना कैसे करते हैं। देखिए यहाँ पर इसका, यहाँ पर डेसिमल होता है, तो जब जब भी ज़ीरो नीचे नीचे से हटेगा तो डेसिमल किधर शिफ्ट होता है, लेफ्ट साइड में। तो जब दो ज़ीरो हैं तो दो डिजिट डेसिमल खिसकेगा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो पाँच पैसे में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव rupees होते हैं। I hope आपको ये समझ में आया होगा कि किस तरह से हुआ है क्वेश्चन। सबसे पहले तो हमें जो मेन यूनिट्स हैं हमारे पास उनकी वैल्यू पता होना चाहिए। एक रुपए में हमारे पास है हंड्रेड पैसे। अब पैसे को रुपीस में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करते हैं कि एक पैसे का निकाल लेते हैं कि एक पैसे में कितने रुपए होंगे। तो जब ये पता चल जाएगा उसके बाद आपको जितने भी निकालना है, मतलब जितने पैसे का निकालना है, दोनों साइड आप उसी से मल्टीप्लाई कर लीजिए, उसको सॉल्व कर लीजिए, आंसर आपको मिल जाएगा। तो इसका आंसर हो गया फाइव पैसे का ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव rupees. चलिए अब हम इसका बी पार्ट करते हैं। तो अब बी पार्ट करने में इतना सब कुछ बताने की ज़रूरत मेरे ख्याल में नहीं पड़ेगी, अब आप इजीली कर सकते हो। तो बी पार्ट है हमारे पास एट्टी पैसे, ठीक। तो अब हमने फॉर्मूला बना लिया है, क्या फॉर्मूला बना लिया है, ये वाला, ठीक, ये वाला एक फॉर्मूला बन गया है। तो हम लिखेंगे since one paisa is equal to one upon hundred rupees. हमें निकालना है एट्टी का, तो दोनों साइड क्या कर देंगे, एट्टी से मल्टीप्लाई। तो ये हो जाएगा एट्टी पैसे is equal to eighty upon hundred rupees. अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो एट्टी पैसे is equal to, देखिए ज़ीरो से ज़ीरो एलिमिनेट हो जाएगा, ये यहाँ पर एट बचेगा, एट अपॉन टेन क्या हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट एट। अब ये कन्वर्जन आपको आना चाहिए, क्योंकि अगर कन्वर्जन नहीं आता है तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। और कन्वर्जन अगर आपको नहीं आता है तो मैंने अपनी वीडियो में कन्वर्जन सिखाया है, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और आई बटन में भी दे दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके देख लीजिएगा। तो एट्टी पैसा क्या हो गया, ज़ीरो पॉइंट एट rupees हो गया। चलिए हम बाकी क्वेश्चंस को भी कर लेते हैं, तो इनको इरेज कर देते हैं। अब देखिए सी पार्ट है हमारे पास थर्टी rupees सेवेंटी फाइव पैसे।
ये है। तो अभी तो हमारे पास थर्टी रुपीज़ तो पहले से हैं, तो हमें चेंज किसको करना पड़ेगा, सेवेंटी फाइव पैसे को। तो हमें पता है वन पैसा is equal to one upon hundred rupees, ठीक। यही फॉर्मूला आपको हर जगह अप्लाई करना है जब भी पैसे को रुपीज़ में कन्वर्ट करना हो, ठीक। तो अब क्या करना है, हमें सेवेंटी फाइव पैसे को कन्वर्ट करना है क्योंकि ये तो पहले से रुपीज़ में है। तो सेवेंटी फाइव से क्या कर देंगे, दोनों साइड मल्टीप्लाई। तो सेवेंटी फाइव को वन से करेंगे तो सेवेंटी फाइव ही आ जाएगा, ये हो जाएगा seventy five upon hundred rupees, ठीक। तो सेवेंटी फाइव पैसे इज इक्वल टू आपका आ जाएगा, ये पॉइंट यहाँ है, ये ज़ीरो हटेगा तो ये एक पॉइंट खिसकेगा, ये ज़ीरो हटेगा तो ये पॉइंट यहाँ खिसक आएगा, मतलब इसका आंसर आ जाएगा पॉइंट सेवन फाइव। इसके आगे ज़ीरो हम लगा सकते हैं। तो सेवेंटी फाइव पैसे को हम अगर रुपीज़ में लिखना चाहें तो zero point seven five rupees लिख सकते हैं। चलिए डी पार्ट को करते हैं। अच्छा, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है क्वेश्चन, अभी तो ये सेवेंटी फाइव पैसा आया है, इसको रुपीज़ में कन्वर्ट। अभी हमारे पास कितना है, थर्टी रुपीज़ पहले से है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा। तो थर्टी रुपीज़ तो सेवेंटी फाइव पैसे क्या हो जाएगा, thirty rupees plus seventy five paise आया है हमारे रुपए में ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव rupees. तो अब इन दोनों का एडिशन होगा तब जाकर के ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो जब इनका एडिशन हो जाएगा तो आंसर आ जाएगा thirty point seven five rupees. अब अगर आपको एडिशन भी नहीं आता है तो मैंने एडिशन पर भी वीडियो बनाई है, आप वहां से जाकर के एडिशन को भी देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि एडिशन को कैसे किया जाता है। चलिए हम अपने डी पार्ट को करते हैं। तो इसको फिर से इरेज करना पड़ेगा। तो डी पार्ट है हमारे पास सेवन ट्वेंटी एट पैसे, ठीक, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी एट पैसे हैं। फिर से वही लगाएंगे हम वन पैसा। अब लिख लीजिएगा हर बार, since one paisa is equal to one upon hundred rupees. अच्छा, यहाँ पर आपको इस पहले से भी डेसिमल में इसको रख, रख कर सक, रख सकते हैं, ठीक। वन अपॉन हंड्रेड ना लिख करके इसको क्या लिखा जा सकता है, देखिए वन अपॉन हंड्रेड ना लिख करके इसको हम लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक। कैसे, देखिए मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। वन अपॉन हंड्रेड है तो हमें पता है यहाँ पर पॉइंट होता है, जब ये ज़ीरो हटेगा तो ये पॉइंट इधर आएगा, ये हटेगा तो एक और जाएगा, इसका मतलब यहाँ ज़ीरो आ जाएगा, यहाँ पॉइंट लग जाएगा, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन आ जाएगा। तो एक पैसे में zero point zero one rupees होते हैं। इसको फ्रैक्शन में ना, ना रख करके आप शुरू में ही डेसिमल में रख सकते हैं। अब जितने को भी करना है उसको क्या कर देंगे, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सेवन ट्वेंटी एट पैसे इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, zero point zero one multiplied by seven twenty eight. अब इसको क्या कर सकते हैं आप, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो अब मल्टीप्लाई जब करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट टू एट rupees. आप मल्टीप्लाई करके देख लीजिएगा, यही आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट टू एट rupees, ठीक, सात रुपये अट्ठाईस पैसे। आप इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं, seven rupees and twenty eight paise.
चलिए अब लास्ट वाला करते हैं हम ई वाले पार्ट को। तो ये है 599 पैसे, तो इसको भी वैसे ही कर सकते हैं। तो वन पैसा is equal to one upon hundred होता है rupees. आप इसको करिएगा तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इसको फिर मल्टीप्लाई करने में फिर से वही आपका टाइम जाएगा। यहाँ क्या करोगे, डायरेक्ट आप ज़ीरो हटा करके पॉइंट को लेफ्ट साइड में कन्वर्ट कर सकते हो। तो 599 मल्टीप्लाई कर देंगे वन से, और इधर भी क्या हो जाएगा, 599 मल्टीप्लाई हो जाएगा, और नीचे है 100। तो जब भी अब दो ज़ीरो हैं तो दो पॉइंट क्या हो जाएंगे, इधर शिफ्ट हो जाएंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा five hundred five point nine nine. तो 599 पैसे जो rupees में कन्वर्ट होकर के आए हैं वो है 5.99 rupees, मतलब पाँच रुपये निन्यानवे पैसे। तो I hope आपको पैसे का rupees में कन्वर्जन समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, और चैनल पर अगर आप हमारे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपसे फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए keep learning and keep growing.